ये खबर iPhone users के लिए है जब आपने दोस्तों iPhone खरीदा होगा तो उसके साथ एक आपको चार्जर भी खरीदना पड़ा होगा आप सोच रहे होंगे कि चार्जर तो मुफ्त में मिलता है लेकिन iPhone के साथ वो खरीदना पड़ा होगा आपको ये बात बुरी भी लगी होगी और उसके लिए जब आप अलग से पैसा दे रहे होगे तो भी ये बात बुरी लगी होगी क्योंकि हर कमपनिया मोबाइल के साथ चारजर देती हैं लेकिन एपल ने एक नया फंडा अपनाया था वो चारजर भी अलग से बेच रहा था और इयरफोन भी अलग से बेच रहा था जिसके लिए ग्राहकों को अलग अलग पैसा देना पड़ रहा था लेकिन भारत के किसी मंत्राले ने इस पर आपत्ती ना जताई भारत के लोगों ने तो आपत्ती जताई थी इस पर लेकिन किसी मंत्राले ने आपत्ती नहीं जताई लेकिन ब्राजील इस पर कड़ा रुख अपनाया है ब्राजील अपने देश में आईफोन बैन कर दिया है और 18 करोड रुपए का आईफोन के उपर एपल कमपनी के उपर जुर्माना लगाया है कि आप हमारे देश में चारजर अलग से बेच रहे थे इसलिए आपको हम 18,18 कर क्रिटिकल है क्योंकि आईफोन की लाँचिंग भी आज होनी थी आईफोन 14 की और आज ही के दिन कल राइटर्स के खबर के हिसाब से आज ही के दिन ये खबर आई कि आईफोन के उपर 18 करोड रुपए का जुर्माना लगा दिया गया है और आईफोन ब्राजील में अब बै ये है कि कोई भी कमपनी जब किसी देश में व्यापार करने जाती है तो उसके अलग-अलग इंस्टुमेंट्स का अलग-अलग पैसा वो कानूनन नहीं ले सकती है लेकिन आईफोन जैसी कमपनी किसी देश में आकर भारत में आकर भारत की आईफोन का एक बहुत बड़ा ब खाने के लिए एक सेब कटा हुआ फोन तीन कैमरे का फोन हाथ में इसलिए रखते हैं क्योंकि वो अमीर दिखना चाहते हैं लेकिन इस अमीर दिखते हुए देश में किसी ने इस बात का विरोध नहीं किया कि चारजर भी अलग से उसका पैसा आपको देना पड़ता है ये फो आईफोन को बैन कर दिया अब आप क्या सोचते हैं ये हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा लेकिन अगर आप आईफोन यूजर हैं या आईफोन 14 खरीदना चाहते हैं या आईफोन खरीदने वाले हैं तो कम से कम इस मुहीम का हिस्सा बनिये कि भारत में भी अथिक चूनाना लगे वो अधिक पैसे ना खर्च करें ऐफून आप आईफोन को टैक करें कहें हमको चार्जर और इयर फोन मुफ्य में चाहिए क्योंकि बहुत सारी कंपनिया यही करती है और आईफोन को भी यही करना चाहिए और जन्ता के साथ यही सुलब है क्योंकि जो भी सामान बाजार में उपलब्ध होते हैं जिसके साथ वो कनेक्टेड रहते हैं उसका मूल एक साथ ही लिया जासा है जैसे आप गाड़ी खरीदें और गाड़ी का टायर अलग से कहीं खरीदना पड़े और आप उसका एर बैग आपको अलग से खरीदना पड़े तो ऐसा नहीं हो सकता है एक साथ असेंबल की हुई चीज का एक साथ पैसा होता है जो एक आप iPhone user है तो भी comment box में बताइएगा अपना बेहत ख्याल रखिएगा धन्यवाद